हेलो और नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका The Cinema Cult में। आज का वीडियो थोड़ा स्पेशल होने वाला है क्योंकि आज मैंने पहली बार किसी के साथ कोलैब किया है और वो भी एक नहीं दो लोगों के साथ। सबसे पहले है Love Cocktail चैनल की ओनर आरजे प्रिया, जिनके बारे में मैंने कम्युनिटी पोस्ट में भी बताया था, और दूसरे है Mysterious Cliffhanger, जिनका कंटेंट भी लगभग मेरे चैनल के तरह का ही है। एंड मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप इन दोनों चैनल्स को एक बार जरूर चेकआउट करो और अगर आपको उनका काम पसंद आए तो उनके चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करो। दोनों चैनल्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो अब बैक टू द मूवी। आज हम एक्सप्लेन करेंगे 1995 में रिलीज हुई Children Of The Corn 3 Urban Harvest movie को। पर अगर आपने इसके पहले दो पार्ट नहीं देखे तो मैं आपको सलाह दूंगा कि आप वो दोनों देख लो, क्योंकि उसके बगैर आपको ये मूवी बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगी। Children Of The Corn 3 Urban Harvest एक हॉरर कल्ट जॉनरे की मूवी है। आईएमडीबी पे इसे मिले हैं 4.2 आउट ऑफ 10 स्टार्स और सड़े हुए टमाटर पर यह है 25% fresh with 25% audience score. So अब बिना किसी देरी किए हिट द इंट्रो. मूवी शुरू होती है दो बच्चों के पागल नशेड़ी बाप को दिखाते हुए, जो कि अपने बड़े बेटे जॉश को मारने खेतों में उसके पीछे दौड़ रहा था। जॉश भागते भागते खेत में रखे स्केयरक्रो से जाके टकराता है, जिसके पीछे उसका Gatlin से अडॉप्ट किया हुआ भाई ईलाई खड़ा था। वो जॉश से कहता है, तुम भागो, पप्पा से मैं निपट लूंगा। जॉश के जाते ही ईलाई अपने बाप को बुट्टा डीमन के जरिए बहुत ही गंदी मौत मरवाता है। जमीन से अजीब से टेंटिकल्स आते हैं और उसके बाप के हाथ पैर बांधकर उसकी आंखें और जुबान सिल देते हैं और उसे किसी स्केयरक्रो की तरह कॉर्नफील्ड में टांग देते हैं। जिसके बाद इलाई बुट्टा डीमन की बाइबल को ठीक उसके बाप के स्केयरक्रो के नीचे जमीन पर रख देता है और बुक अपने आप जमीन में धंस जाती है। इलाई बुट्टा डीमन से कहता है, जैसे तुमने मेरी रक्षा की है वैसे ही इसकी भी करना। और मैं आप सबको बता दूं कि जॉश को इलाई के किसी भी कारनामे के बारे में पता नहीं है। जिसके बाद हम सीधा देखते हैं कि शिकागो का एक कपल जिनका नाम अमेंडा और विलियम था, इन दोनों को अडॉप्ट करते हैं और ये करके इन कपल ने अपने ही मौत को दावत दे दी थी। खैर, सबका खाना होने के बाद विलियम ईलाई और जॉश को घर के बाहर का एरिया दिखाने ले जाता है और यहाँ घर में अमेंडा ईलाई की बैग्स चेक करती है, जिसमें से एक बैग में पूरे कॉकरोचेस भरे हुए थे। पर जब विलियम आकर वो बैग चेक करता है तो उसके अंदर भुट्टे होते हैं, जिस पर विलियम अपनी बीवी से पूछता है कि क्या सस्ते नशे करके बैठी हो। उसी रात जब सब सो जाते हैं, ईलाई अपने भुट्टों से भरी बैग उठाता है और घर के बैकयार्ड की फेंस के दूसरी तरफ चला जाता है, जहां एक पुरानी सड़ी हुई फैक्ट्री थी।
वहां इलाई बुट्टा डीमन से प्रार्थना करता है और बैग में से एक बुट्टा निकालता है जिसके सारे बीज काले थे। वो जैसे ही भुट्टे के बीज निकालकर मिट्टी पर फेंकता है, उसी वक्त वहां कॉर्न की फसलें आना शुरू हो जाती है। वाह, I mean भुट्टे अनाज भी उगा देता है। और पहले तो भुट्टा डीमन की सरकार सिर्फ गेटलिन जैसे छोटे गांव तक ही सीमित थी, पर इलाई अब बाहर सिटीज में भी भुट्टा डीमन की सत्ता बनाना चाहता था। बट एनीवेज, अगले दिन से अपने लड़के स्कूल जाना स्टार्ट कर देते हैं और इलाई लगभग टी लॉक नाम के एक स्टूडेंट के साथ भिड़ जाता है जो कि जॉश के ही ग्रेड में था। रिसेस में जॉश की मुलाकात मैलकॉम और उसकी बहन मरिया से होती है जो कि उसके ही ग्रेड में थे और वो उसके पड़ोसी भी थे। जॉश की जल्दी ही उन भाई बहनों के साथ दोस्ती हो जाती है, पर जब ईलाई जॉश को दूसरे स्टूडेंट्स के साथ बास्केटबॉल खेलते और घुलते मिलते हुए देखता है तो उसे ये अच्छा नहीं लगता, जिस पर ईलाई जॉश से कहता है, पहले तो तुम मुझे छोड़ के दूसरे ग्रेड में चले गए और अब तुम उनके गेम्स भी खेल रहे हो, तुम्हें शर्म नहीं आई ये करते हुए। जिस पर जॉश कहता है, चिल ब्रो, मैं सिर्फ थोड़ा एंजॉय कर रहा था। पर ईलाई कहता है, तुमने मुझसे वादा किया था कि हम दोनों साथ रहेंगे, तो तुम उनके गेम्स खेलना छोड़ दो। पर जॉश ईलाई की बात को सीरियसली नहीं लेता और वो अपना ज्यादातर वक्त मैलकॉम और उसकी बहन के साथ ही बिताता है। दूसरी तरफ इस बात से अनजान भुट्टा डीमन की भक्ति में चूर इलाई रोज उस फैक्ट्री में जाता है और भुट्टा डीमन की प्रार्थना करता है। फिर एक दिन इसी दौरान जब इलाई छुपके से बैकयार्ड के रास्ते घर में घुस रहा होता है, अमेंडा उसे देख लेती है और वो समझ जाती है कि भुट्टों में कुछ तो काला है। वो अपनी डिटेक्टिव स्किल्स यूज करके इलाई के सीक्रेट एरिया में घुस जाती है और वहां वो बड़ी-बड़ी भुट्टों की फसलें देखकर शॉक हो जाती है। तभी उसे कॉर्नफील्ड में से बे, ए, जैसी अजीब सी आवाजें सुनाई देने लगती है और वो डर के मारे वहां से भाग जाती है। उसके जाते ही एक होमलेस पर्सन वहां आता है जो कि शायद अपने रहने के लिए जगह ढूंढ रहा था। ऊपर से इतने सारे फ्रेश भुट्टों को देखकर वो कहता है, आज तो पार्टी हो गई। जैसे ही वो होमलेस पर्सन भुट्टा डीमन का भुट्टा मुंह से लगाता है, जमीन से दो टेंटेकल्स निकलते हैं और उस आदमी को जान से मार देते हैं। यहाँ घर में अमेंडा विलियम से कहती है कि
घर के पीछे वाली खाली फैक्ट्री कॉर्नफील्ड में तब्दील हो चुकी है और मुझे उस कॉर्नफील्ड से बहुत ही निगेटिव वाइब्स आ रही है, तो तुम सुबह जाकर उस पूरे कॉर्नफील्ड को साफ कर देना। मुझे नहीं पता तुम कैसे करोगे, पर चैनल सब्सक्राइब हो जाना चाहिए, I mean cornfield साफ हो जाना चाहिए।
अगले दिन जब विलियम झाड़ियां काटने वाली कैंची लेकर वहां जाता है तो इस बिना भुट्टे के सीजन में फ्रेश भुट्टे को देखकर वो शॉक हो जाता है। तभी वहां इलाई भी आ जाता है और विलियम को बताता है कि ये फसल उसने उगाई है और उसके गेटलिन के भुट्टे इतने यूनिक है कि बिना मौसम, बिना कीड़े और खराब जमीन पर भी एकदम तंदुरुस्त उगते हैं। ये सुनकर विलियम के मन में लालच आ जाता है और वो सोचता है कि अगर वो इन भुट्टों को मार्केट में बेचेगा तो वो बहुत पैसे कमा सकता है। पर इलाई विलियम को ये नहीं बताता कि जो बच्चे इन भुट्टों को खाते हैं वो भुट्टा डीमन के फॉलोअर्स बन जाते हैं।
सीन स्कूल में शिफ्ट होती है जहां इलाई रिसेस टाइम में अपने जेब में से भुट्टे के काले बीज निकालता है और कैंटीन के काउंटर पर रख देता है और अचानक से वो बीज काकरोच में बदल जाते हैं जो जाके पूरे स्कूल के खाने में मिल जाते हैं। इस बात से अनजान कैंटीन में काम करने वाले वो खाना सबको खिला देते हैं और हम देखते हैं कि जब प्रिंसिपल जो कि चर्च के फादर भी थे वो सूप पी रहे होते हैं तभी उनके मुंह से वो काकरोच निकलता है और वो उल्टी कर देते हैं, जिसके बाद से ही उन्हें रोज रात को गेटलिन टाउन के नाइटमेयर्स आने लगते हैं कि कैसे वहां बच्चों ने टाउन के एडल्ट्स को मार दिया था। दूसरी तरफ जिस सोशल वर्कर ने इलाई और जॉश को अमेंडा और विलियम से मिलवाया था वो डिस्कवर करती है कि इलाई को एक्चुअली गेटलिन से अडॉप्ट किया गया था और उसे एक 1964 का न्यूज़पेपर भी मिलता है जिसमें इलाई का भी फोटो था, जिसका मतलब 1964 से लेकर अब तक इलाई की एज जरा सी भी नहीं बढ़ी थी। वो अमेंडा और विलियम को इसके बारे में बताने की कोशिश करती है पर बुट्टा डीमन की कृपा से इलाई को घर बैठे ही पता चल जाता है कि वो सोशल वर्कर उसका भांडा फोड़ने वाली है और इलाई जादू से उसके ऑफिस पहुंच जाता है और जैसे ही वो सिगरेट जलाने के लिए लाइटर को क्लिक करती है, लाइटर की आग निकलकर उसके मुंह में घुस जाती है और इलाई घोस्ट राइडर की तरह उस औरत की खोपड़ी जलाकर उसे मार देता है। अगले दिन जब इलाई और जॉश स्कूल जाते हैं तो इस बात का फायदा उठाकर अमेंडा खुद झाड़ियों को काटने वाली कैंची लेकर इलाई के कॉर्नफील्ड को काटने जाती है, पर वो कॉर्नफील्ड अपने टेंटेकल से उस पर हमला करते हैं, पर वो कैसे तो खुद को छुड़ाकर वहां से भागती है, पर भागते वक्त अमेंडा का पैर एक रॉड पे पड़ने के कारण फिसल जाता है और जब वो नीचे गिरती है फैक्ट्री में लगा पानी का एक पाइप उसकी गर्दन में घुस जाता है और पाइप का पानी अमेंडा के मुंह से निकलने लगता है जो कि जल्दी ही खून में बदल जाता है और अमेंडा मारी जाती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि ये सारा किया धरा इलाई का था। यहाँ अपनी बीवी की मौत से अनजान विलियम इलाई के बुट्टों के लिए डीलर्स को ढूंढ लेता है जो इन बुट्टों को वर्ल्ड वाइड शिप कर सके। जैसे जैसे दिन गुजरते हैं इलाई स्कूल के सारे बच्चों का ब्रेन वॉश करके उन्हें अपनी तरफ कर लेता है, जिससे मैलकॉम, मरिया और जॉश को छोड़ के सारे बच्चे सारी फिजिकल एक्टिविटीज बंद करके प्रिंसिपल के खिलाफ हो जाते हैं। इलाई की नाजायज गतिविधियों को बढ़ता देख प्रिंसिपल ये बात स्कूल के दूसरे स्टाफ को समझाने की कोशिश करते हैं, पर बाकी स्कूल स्टाफ उन पर बिलीव नहीं करता क्योंकि इलाई के साथ रहने के कारण अब बच्चे फालतूगिरी और झगड़ा नहीं करते थे, जो कि सच था। धीरे धीरे जॉश को भी इलाई की हरकतें देख शक होता है कि उसका बाप स्टार्टिंग में अपने आप गायब नहीं हुआ था, उसमें पक्का इलाई का हाथ है। पर उसका ये शक तब यकीन में बदल जाता है जब उसे उस सोशल वर्कर का मेल मिलता है जो कि अमेंडा के लिए था, जिसमें इलाई के खिलाफ सारे सबूत थे। जॉश मैलकॉम को इन सब के बारे में बताता है और वो दोनों फादर प्लस स्कूल प्रिंसिपल से मिलने निकल जाते हैं क्योंकि उनके अलावा सिर्फ वही इलाई के बारे में जानते थे।
पर हम देखते हैं कि गैटलिन के नाइटमेयर्स से परेशान होकर फादर चर्च में भगवान से प्रार्थना करते हैं कि उन्हें इन नाइटमेयर्स और एलाई से छुटकारा चाहिए। एंड तभी इलाई पीछे से फादर को आवाज लगाता है। फादर उससे पूछता है, आखिर तुम हो कौन? जिस पर इलाई कहता है, तुम जानते हो मैं कौन हूँ, मेरी फॉस्टर माँ भी जानती थी और बहुत ही कम लोग मेरी असलियत जानते हैं, जिसका मतलब तुम लोग स्पेशल हो और स्पेशल लोगों को स्पेशल मौत ही मिलनी चाहिए।
गुस्से में फादर इलाई को अपनी बाइबल फेंक कर मारते हैं, पर इलाई होली बाइबल को दो हिस्सों में फाड़ देता है और कहता है, बस इतना ही दम है तुम में। और इलाई के एक इशारे पर चर्च की बेंच फादर की टांगों पे आके लगती है, जिससे फादर की टांगें ही टूट जाती है और वो इलाई के सामने झुक जाते हैं। जिसके बाद इलाई उन्हें क्रॉस पे उल्टा टांग देते हैं और कहते हैं, तुम्हारा बाइबल मेरे बाइबल के सामने कुछ भी नहीं है। फादर कहते हैं, मुझे पता है तुम्हारी कमजोरी वो बाइबल है। तभी इलाई का चेहरा पीला पड़ जाता है और वो वहां से चला जाता है।
एंड उसके जाते ही मदर मैरी की मूर्ति फादर को मार देती है। एंड गाइस बिलीव मी, ये सीन सच में आंख पे कांटे लाने जैसा है कि खुद भगवान शैतान के वश में आके आपको मारना चाहते हैं। तभी वहां जॉश और मैलकॉम पहुंचते हैं, पर देखते हैं कि फादर की वाट लग चुकी थी, पर फिर भी उनके अंदर थोड़ी सी जान बची थी और मरते मरते वो उन्हें ईलाई के बाइबल को डिस्ट्रॉय करने बोलते हैं। तभी जॉश को चमकता है कि ईलाई ने अपनी बाइबल गेटलिन में ही छुपा के रखी होगी एंड जॉश और मैलकॉम उसी वक्त गेटलिन के लिए निकल जाते हैं। यहाँ दूसरी तरफ मरिया जॉश से मिलने उसके घर जाती है, पर तभी ईलाई वहां आ धमकता है और मरिया को अपने वश में कर लेता है, जिसके बाद वो उसके घर जाकर उसके माँ बाप को अपने भुट्टे खिलाता है और इन भुट्टों को खाते ही उनके मुंह से ढेर सारे कॉकरोचेस निकलने लगते हैं और मरिया के मम्मी के चेहरे को तो वो कॉकरोच सीधा बीच में से फाड़ के बाहर निकलते हैं। शी याक, सच में ये बहुत ही गंदा सीन है। खैर, गेटलिन में बाइबल ढूंढते वक्त कॉर्नफील्ड के टेंटेकल्स मैलकॉम पर हमला कर देते हैं एंड उसकी गर्दन को उसके रीढ़ की हड्डी के साथ उसकी बॉडी से उखाड़ लेते हैं और बेचारा मैलकॉम बेवजह मारा जाता है। जिसके बाद जॉश कैसे तो बच बचा के इलाई की बाइबल उठाता है और फिर से शिकागो के लिए निकल जाता है। दूसरी तरफ स्कूल के सारे बच्चे अब इलाई के फुल कंट्रोल में आ चुके थे एंड इलाई और उसका ग्रुप आज शिकागो शहर के एडल्ट्स को मारने वाला था। तभी वहां विलियम आ जाता है जो कि बहुत ही खुश और शराब के नशे में था, क्योंकि उसने इलाई के बुट्टों को वर्ल्ड वाइड शिपिंग के लिए भेज दिया था। वो इलाई से पूछता है कि ये तुम्हारे दोस्त कौन है और यहाँ क्या चल रहा है, जिस पर इलाई बोलता है ये हम हैं, ये हमारी एरिया है और यहाँ हमारी पारी हो रही है। विलियम कहता है ठीक है जो भी है। इसके बाद वो इलाई को उसके बुट्टों की वर्ल्ड वाइड शिपिंग की गुड न्यूज देता है, जिस पर इलाई उससे कहता है आपने बहुत अच्छा काम किया है, अब आपके कारण हमारी सेना बढ़ेगी, हमारे चर्च बड़े होंगे, पर अब आपके आराम करने का वक्त आ चुका है। विलियम कहता है अरे पर अभी तो पार्टी शुरू हुई है ना। जिस पर इलाई बोलता है हाँ पर सिर्फ हमारे लिए, और वो विलियम के सीने में सीधा हैंड सिकल घुसा देता है और विलियम वहीं टपक जाता है। साला एहसान फरामोश, जिन्होंने रहने के लिए घर दिया, खाना खिलाया, उन्हें ही मार डाला। बट एनीवेज, तभी वहां जॉश बुट्टा डीमन के बाइबल के साथ पहुंच जाता है और इलाई से कहता है तुम्हारी कमजोरी मेरे हाथ में है। इलाई कहता है तो डिस्ट्रॉय कर दो उसे। जिस पर जॉश कहता है मुझे पता है कि तुमने इस बाइबल को खुद से इतना दूर क्यों छुपा के रखा था, क्योंकि तुम एक वर्म कीड़े की तरह हो जिसका आधा हिस्सा ये बुक है।
अगर तुम्हें खत्म कर दो तो फिर भी दूसरा हिस्सा जिंदा रहेगा, इसलिए तुम दोनों को साथ में खत्म करना पड़ेगा। ये सुनकर इलाई को मिर्ची लगती है और वो जॉश पर मॉर्टल कॉम्बैट के ल्यू कैंग की तरह आग के गोले फेंकता है। पर जॉश शाना था, वो उन फायर बॉल्स को उसी के बाइबल से इलाई पर ही रिवर्स करके मारता है, जिसके बाद इलाई मरिया को पकड़ के कहता है कि मुझे वो बाइबल दे दो वरना मैं इसे मार दूंगा। तो जॉश वो बाइबल नीचे फेंक देता है। जैसे ही वो उस बाइबल को उठा के गले से लगाता है, जॉश हैंड सिकल को एक साथ उसकी थर्ड क्लास बाइबल और इलाई के सीने में घुसा देता है, जिससे इलाई बुट्टा डीमन को प्यारा हो जाता है। उसके मरते ही सारे बच्चे अपने होश में आ जाते हैं। वो सब अपने घर ही जा रहे थे, तभी पहली बार जमीन से बुट्टा डीमन अपने फिजिकल फॉर्म में आता है। एक बड़ा सा गंदा टेंटिकल्स वाला मॉन्स्टर वो वहां भाग रहे सारे बच्चों पर हमला कर देता है और अपने गंदे टेंटिकल से बहुत से बच्चों को मौत के घाट उतार देता है और उस जगह खून की होली शुरू हो जाती है। एंड फिर बुट्टा डीमन मरिया को जिंदा निगल लेता है। बहुत कोशिश के बाद जॉश बुट्टा डीमन का पेट चीर कर मरिया को बाहर निकालता है और तभी जॉश को चमकता है कि बुट्टा डीमन किसी झाड़ की तरह जमीन में से आया है, अगर हम लोग उसकी जड़ को काट दे तो शायद वो मर जाए। तो जॉश और मरिया सीधा बुट्टा डीमन की जड़ पर हमला करते हैं और बहुत देर तक खचाखच हैंड सिकल उसके जड़ पे मारने के बाद वो उसकी जड़ काटने में कामयाब हो जाते हैं, जिससे बुट्टा डीमन की बॉडी गल के सड़ जाती है। जिसके बाद बचे हुए लोग अपने घर को निकल जाते हैं। स्क्रीन ब्लैकआउट होकर जर्मनी के एक शिपिंग डॉक पर शिफ्ट होती है, जहां इलाई के भुट्टों का पहला शिपमेंट पहुंचता है, जिसका मतलब अब ऐसे ही शिपमेंट दूसरे शहरों में भी जाएंगे। जिसके बाद स्क्रीन ब्लैकआउट हो जाती है और मूवी यहीं खत्म हो जाती है। अब आगे क्या होगा ये हमें फोर्थ पार्ट में ही पता चलेगा। और अब मूवी में कोई भी थियरीज नहीं है, क्योंकि इस पार्ट के बाद आपको पूरी स्टोरी अच्छी से समझ आ गई होगी कि बुट्टा डीमन कौन है और उसका प्लान क्या है। पर मैं आपको इस मूवी से जुड़ी कुछ डिटेल्स बता देता हूँ जो कि इंटरेस्टिंग है। पहली, ये मूवी इस सीरीज की पहली डायरेक्ट टू वीडियो फिल्म है, जिसका मतलब ये कभी थिएटर्स में रिलीज ही नहीं हुई थी, सीधा डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे आ गई थी। सेकंड, इस मूवी की शूटिंग 1993 में हुई थी, पर इसे दो साल बाद 1995 में रिलीज किया गया था। थर्ड, जो बुट्टा डीमन की बाइबल इस मूवी में दिखाई गई है वो एक्चुअल में स्टीफन किंग की नाइट शिफ्ट नॉवेल का हार्ड कवर एडिशन था, सिर्फ दूसरे कवर के साथ। और लास्ट डिटेल, इस मूवी के पगलू डायरेक्टर ने इस पार्ट को डायरेक्ट करने से पहले इसके पहले दो पार्ट तो देखे ही नहीं है, इसलिए जब ये मूवी स्टार्ट होती है तो हमें सेकंड पार्ट के एंडिंग से इसका कोई कनेक्शन फील नहीं होता। और ऊपर से एंड क्रेडिट्स के वक्त अमेंडा के नाम के जगह एलिस लिखा गया है। और इस पगलू डायरेक्टर के कारनामे यहीं खत्म नहीं होते। और सुनिए, एंड में एक सीन है जहां इलाई के मरने के बाद उसके बॉडी से एक बड़ी सी येलो रोशनी निकलती है, जहां सबको ऐसे एक्ट करना था जैसे एक बड़ा सा तूफान उन्हें उड़ा के गया हो। पर इन दोनों कार्टूनों को देखो, जहां इन्हें सीरियस एक्ट करना था वहां ये दोनों दांत फाड़ रहे हैं। एंड ये गलती भी डायरेक्टर की ही है। एंड ऐसी और भी गलतियां हैं जिसपे आपको हंसी आएगी, पर उससे सिर्फ टाइम वेस्ट होगा।
सो इसी के साथ ये था मेरा Children Of The Corn 3 Urban Harvest का complete explanation with details and मुझे उम्मीद है कि आपको ये मूवी जरूर अच्छी लगी होगी। सो अब आप सब मुझे कमेंट्स में ये बताओ कि क्या आपको ऐसी मूवी डिटेल्स सुनने में इंटरेस्ट है। अगर हाँ तो ही मैं अगली बार से मूवी की डिटेल्स के बारे में बताऊंगा, नहीं तो नहीं। और साथ ही ये भी बताओ कि क्या मैं Mysterious Cliffhanger के साथ और भी कोलैबोरेशन करूं। जिसके बाद अब हमेशा की तरह वीडियो या फिर कोलैबोरेशन अच्छी लगी है तो लाइक बटन को थोड़ा ऐसे मार दो। आपको एक्सप्लेनेशन कैसा लगा ये मुझे कमेंट्स में बताओ। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और साथ ही बेल नोटिफिकेशन आइकन भी दबा दो ताकि मेरी कोई भी नई वीडियो आए तो आपको सबसे पहले पता चले। एंड अगर आपको जानना है कि इस सीरीज के बाद मेरी आने वाली वीडियोस किस मूवीज पर होने वाली है, या अगर आपको फनी मीम्स देखना पसंद है तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करो, वहां मैं मेरी आने वाली वीडियोस की डिटेल्स और फनी मीम्स डालता रहता हूँ। और अगर आपको मेरी प्रीवियस मूवीज की लिंक चाहिए तो मेरे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब करो जिसका नाम भी The Cinema Cult ही है। वहां आपको मेरी सारी प्रीवियस मूवीज की लिंक मिल जाएगी। इसी के साथ मिलता हूं मैं आपसे अगली वीडियो में, और तब तक के लिए स्टे विद द कल्ट।